हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास में हमने मुग़ल काल में जहांगीर के बारे में पढ़ा था। आज हमें नेक्स्ट किंग शाहजहां के बारे में पढ़ना है। शाहजहां के बारे में। अपने पिता जहांगीर से गद्दी प्राप्त करके शाहजहां, यानी कि जिसका नाम खुर्रम था, उसका एक लड़का जहांगीर और जगत गोसाई से जो एक लड़का था खुर्रम, वही आगे चल करके शाहजहां के नाम से प्रसिद्ध होता है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ खुर्रम। शाहजहां, जिसका एक और नाम या पुराना नाम खुर्रम था, इसने अपने पिता से गद्दी प्राप्त किया। मतलब जहांगीर के बाद अगला शासक मुगल मुगल काल में अगला शासक होता है शाहजहां। सन 1627 से लेकर के सोलह तक इसका शासन रहता है। आइए इसके बारे में परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं। जैसे कि आपको पता है कि इसके बचपन का नाम क्या था? खुर्रम था। इसके बचपन का नाम खुर्रम था। इसकी, इसके पिता शाहजहां थे और इसकी माता जगत गोसाई थी। इसने पंद्रह सौ, सॉरी, सोलह सौ अट्ठाईस में अपना राज्याभिषेक करवाया। अपने पिता की मृत्यु के बाद गद्दी प्राप्त किया था 1627 में और 1628 में इसका राज्याभिषेक हुआ था। इसकी पत्नी, शाहजहां की पत्नी का नाम था अर्जुमन बानो बेगम। इसकी पत्नी थी अर्जुमन बानो बेगम। अर्जुमन बानो बेगम। याद कीजिए, इसके पिता थे शाहजहां या खुर्रम के पिता थे जहांगीर। जहांगीर का तीसरा विवाह हुआ था किसके साथ में? जहांगीर का तीसरा विवाह हुआ था नूरजहां के साथ में। ये जो नूरजहां थी उसके भाई की पुत्री अर्जुमन बानो बेगम थी। यूँ कह सकते हैं कि नूरजहां की भतीजी थी अर्जुमन बानो बेगम, जिसका विवाह किसके साथ हुआ? खुर्रम या शाहजहां के साथ में हुआ था। और इसी अर्जुमन बानो बेगम को आगे चल करके शाहजहां ने मुमताज़ की उपाधि दी। मुमताज़ की उपाधि दी। और ये नाम सुन करके ही आपको एक बड़ा ही महत्वपूर्ण मॉन्यूमेंट भारत का याद आ रहा होगा। इसका नाम क्या है? ताजमहल।
मुमताज़ के इस ताज शब्द से यहाँ पे ताज महल बनवाया गया है। किसके नाम पर? मुमताज़ के नाम पर। किसने बनवाया है? शाहजहाँ ने। ठीक है, तो शाहजहाँ की पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम, जिसका कि एक और नाम था मुमताज़, और इसी मुमताज़ का जो मकबरा है, ठीक है, यहाँ पर बनाया गया है ताजमहल। या मुमताज़ की याद में पहले ताजमहल बनवाया जा रहा था, बाद में मुमताज़ की मृत्यु के बाद में उसका जो मकबरा है उसी ताजमहल में बना दिया गया। ठीक, और इसकी मृत्यु कब हुई थी? 1631 में। मुमताज़ की मृत्यु हुई थी 1631 में। इस समय ताजमहल का कंस्ट्रक्शन चल ही रहा था और इसी बीच में मुमताज़ की मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद में ताजमहल में ही मुमताज़ का मकबरा बना दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं ताजमहल के बारे में तो इसके बारे में दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, इसको देख लेते हैं यहीं पर। सबसे पहली चीज़, ताजमहल में किसका मकबरा है? तो मुमताज़ या अर्जुमंद बानो बेगम का मकबरा है। ठीक है, दूसरी चीज़, यहाँ पे ताजमहल को बनाने वाले दो लोगों का नाम बड़ा प्रसिद्ध है। पहला है इसके डिज़ाइनर या इसको रूपरेखा देने वाले, इसको हम कह सकते हैं ताजमहल का डिज़ाइन किसने बनाया है, और दूसरा है ताजमहल का कंस्ट्रक्शन किसने करवाया है या इसके निर्माणकर्ता। पहली चीज़, ताजमहल का जो डिज़ाइन है इसको बनाने वाले व्यक्ति हैं उस्ताद अहमद लाहौरी। ताजमहल का डिज़ाइन बनाने वाले जो व्यक्ति हैं इनका नाम है उस्ताद अहमद लाहौरी। उस्ताद अहमद लाहौरी। दूसरी तरफ जो निर्माण करता है इनका नाम था उस्ताद इंसा खां। उस्ताद इंशा खां। ये दोनों चीज़ें याद रखेंगे। ताजमहल किसके नाम पर बनवाया गया है? मुमताज़ के नाम पर। मुमताज़ कौन थी? शाहजहाँ या खुर्रम की पत्नी थी। ये किसकी भतीजी थी? तो नूरजहाँ की भतीजी थी। ताजमहल का डिज़ाइन बनाया था उस्ताद अहमद लाहौरी ने और ताजमहल का निर्माण करवाया है उस्ताद इंशा खां ने। ठीक है, ये कुछ बातें थी ताजमहल से संबंधित। ताजमहल का जिक्र इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर मुमताज़ का कब्र है या उसका कह सकते हैं कि मकबरा है। ठीक है, उसके बाद में शाहजहाँ। शाहजहाँ जो है वो उसका कार्यकाल रहता है 1627 से लेकर के सोलह तक, और शाहजहाँ की मृत्यु, शाहजहाँ की मृत्यु हो जाती है सोलह सौ छियासठ के आसपास। सोलह सौ छियासठ के आसपास इसकी मृत्यु हो जाती है। तो जनरली हम देखते हैं कि राजा की मृत्यु के बाद ही उसकी गद्दी उसके पुत्र को प्राप्त होती है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि उसका गद्दी पहला, उसका शासन पहले समाप्त हो गया है सोलह में और उसकी मृत्यु बाद में हो रही है, इसका मतलब है कि उसके किसी पुत्र ने पहले गद्दी प्राप्त कर ली है किसी भी तरीके से विद्रोह करके और बाद में इसकी मृत्यु हो गई है। ठीक है, तो इसके पीछे की थोड़ी सी स्टोरी देखिएगा। शाहजहाँ के पत्नी जो थी अर्जुमंद बानो बेगम या मुमताज़, इसी से इसको लगभग कह सकते हैं कि चौदह संतानें प्राप्त हुई। शाहजहाँ की कुल संतानों की संख्या, कुल संतान थे इसके पास चौदह, लेकिन इसमें से केवल सात जीवित बचे। इन चौदह संतानों में से सात जीवित रहे। शाहजहाँ के चौदह संतानों में से केवल सात जीवित रहे और इन सात जीवित संतानों में चार पुत्र थे और तीन पुत्रियाँ थीं। चार पुत्र और तीन पुत्रियाँ थीं। इन चार पुत्रों में ही एक नाम आपने बड़ा फेमस सुना हुआ है, औरंगजेब। ठीक है, ये भी इन्हीं चार पुत्रों में से एक था। ठीक है, एक एक करके इनके नाम देखते हैं। इनका सब पहला पुत्र था दारा शिकोह। दारा शिकोह। इनका दूसरा पुत्र है औरंगजेब। शाहजहाँ का दूसरा पुत्र है औरंगजेब। इनके तीसरे पुत्र का नाम है शाह सूजा और चौथे पुत्र का नाम है मुराद। मुराद, ठीक। उसके बाद में इसको जो तीन पुत्रियां हैं इनका नाम क्या क्या है? इसमें सबसे पहला नाम है जहां आरा, जहां आरा। दूसरा नाम है रोशन आरा और इनकी तीसरी पुत्री का नाम है गौहन आरा, गौहन आरा। ठीक है, इनके चार पुत्र हुए दारा शिकोह, औरंगजेब, शाह सूजा और मुराद। इनकी तीन पुत्रियां हुई जहां आरा, रोशन आरा और गौहन आरा। पुत्र थे दारा शिकोह, औरंगजेब, शाह सूजा और मुराद। पुत्रियां थी जहां आरा, रोशन आरा और गौहन आरा। इसमें से शाहजहां के बाद जो अगला व्यक्ति है जिसको गद्दी प्राप्त होता है वो कौन था? औरंगजेब। किसको गद्दी प्राप्त होती है? औरंगजेब को। ठीक है, इसकी स्टोरी भी देखेंगे कि कैसे औरंगजेब ने गद्दी प्राप्त की थी। फिलहाल शाहजहां के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो इसके आगे देखते हैं।
जब शाहजहां जीवित था, उसी समय इसने अपने कुछ पुत्रों को अलग-अलग जगहों का सूबेदार नियुक्त कर दिया था। जैसे औरंगजेब को इसने दक्षिण में, या जिसको आपको किताबों में मिल सकता है दक्कन, तो औरंगजेब को दक्कन का या दक्षिण का सूबेदार बनाया गया था। दक्षिण के कुछ राज्य इसको दिए गए थे शासन करने के लिए सूबेदार के रूप में। वैसा ही शाह सूजा को बंगाल का क्षेत्र मिला था और जो तीसरा पुत्र था मुराद, इसको गुजरात का क्षेत्र मिला हुआ था। इसको गुजरात का क्षेत्र मिला हुआ था। ठीक है, इसके लगभग कह सकते हैं कि दारा शिकोह जो है उस समय दिल्ली में ही था और बाकी पुत्रों को अलग-अलग क्षेत्र शासन करने के लिए दिए गए थे शाहजहां के द्वारा। उसके बाद में अगर पूछा जाए कि इन सभी में सबसे सहिष्णु शासक कौन था, तो ये जो दारा शिकोह है ये सबसे सहिष्णु शासक था। दारा शिकोह ये सबसे सहिष्णु शासक था। ये सभी धर्मों की का आदर करता था और चाहता था कि इसके प्रशासन में हर तरीके के लोग भागीदार रहें। दूसरी चीज़, ये सबसे विद्वान शासक भी था। दारा शिकोह सबसे विद्वान भी था कह सकते हैं। इसकी विद्वत्ता कैसे सिद्ध करेंगे? इसके बारे में कहा जाता है कि इसने कई सारे पौराणिक ग्रंथों को, जैसे कि भगवत गीता हो गया, उपनिषद हो गया, रामायण हो गया, इन सभी का फारसी में अनुवाद करवाया था। ठीक है, विद्वान था, ये बात कैसे सिद्ध करेंगे? तो इसने कई ग्रंथों को, कई हिंदू ग्रंथों को फारसी में अनुवाद किया था। ठीक है, इसने कई हिंदू ग्रंथों को फारसी में अनुवाद किया था। उसके बाद में जब जहांगीर की मृत्यु हो, हो रही थी, मतलब शाहजहां के जो पिता थे जहांगीर, उनकी जब मृत्यु हुई थी उस समय शाहजहां जो था वो दक्षिण के, दक्षिण के, दक्षिण का सूबा इसको प्राप्त हो गया था। ठीक है, मतलब जब जहांगीर की मृत्यु हुई थी उस समय शाहजहां जो था वो दक्षिण की तरफ कार्य कर रहा था और उसी समय जो जहांगीर का एक और पुत्र था, इसका नाम क्या था? जहांगीर का एक और पुत्र था खुसरो, याद है आपको? खुसरो वही पुत्र है जिसकी, जिसको कि जहांगीर ने क्या किया था, उस, उसकी दोनों आँखों में गर्म लोहे की छड़ से उसको अंधा किया था सबसे पहले और बाद में उसकी हत्या करवा दी थी। यही जो खुसरो था, इसको राजा बना दिया गया था कुछ समय के लिए और बाद में जब जहांगीर अपने शासन में पहुँचता है, तब उसने खुसरो को गद्दी से हटाया, उसकी सबसे, उसको सबसे पहले अंधा किया और उसके बाद में उसकी हत्या करवा दी थी, ठीक है? तो यहाँ पे जो शाहजहाँ है, उसके समय में भी कुछ ऐसी घटना हो रही थी। शाहजहाँ जो था, वो अपने मृत्यु जब शाहजहाँ जो था, इसने जब ताजमहल का निर्माण करवाया, उसके बाद में जब इसके बाकी के जो पुत्र थे, उनके बीच में उत्तराधिकार का संघर्ष होने लग गया था। उत्तराधिकार का संघर्ष हो, जब हो रहा था तो शाहजहाँ कह सकते हैं कि दिल्ली में नहीं था, वो अपने आसपास के क्षेत्रों में भ्रमण पर निकला हुआ था, ठीक है। इसी समय इसके बाकी के पुत्रों के बीच में उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो गया था, ठीक। अब ये उत्तराधिकार का युद्ध किन के किन के बीच हो रहा था और कैसे हो रहा था, इसको आगे कर, आगे चल करके देखते हैं। लेकिन यहीं पर कुछ और बिंदु हैं जो कि शाहजहाँ के बारे में ही हैं। तो शाहजहाँ के बारे में एक महत्वपूर्ण बात क्या है, इसने सिजदा और पैबोस का जो प्रयोग है उसको समाप्त करवा दिया, ठीक है। इसने सिजदा और पैबोस समाप्त करवाया, सिजदा और पैबोस। सिजदा का मतलब क्या है, मैंने बताया हुआ है। जब भी कोई व्यक्ति राजा के समक्ष आएगा, सामने आएगा, तो सबसे पहले अपना सिर झुका करके उनका अभिवादन करेगा, साथ ही उनका पैर चूमेगा। ये था पैबोस। पैबोस मतलब पैर चूमना, सिजदा मतलब सिर झुका करके उनको आ, सलाम करना या फिर उन, उन, उनसे जो मिलना, ठीक है। तो सिजदा और पैबोस इन दोनों को ही समाप्त कर दिया था किसने, शाहजहाँ ने, ठीक है। उसके बाद में शाहजहाँ ने ही क्या किया था, इसने जो कैलेंडर है उसमें कुछ चेंजेस किए हैं। क्या चेंजेस हुए हैं, इसने इलाही संवत के स्थान पर इलाही संवत, इलाही कैलेंडर जो है उसके स्थान पर एक नया कैलेंडर जारी किया। इसका नाम क्या है, इसका नाम है हिजरी संवत। हिजरी संवत, इलाही संवत के स्थान पर इसने हिजरी संवत का प्रयोग प्रारंभ करवाया, ठीक है। उसके बाद में इसने एक बहुत कह सकते हैं कि अजीब टाइप का एक काम करवाया था, जो कन्वर्जन है हिंदुओं को मुसल, मुस्लिम धर्म में, इस्लाम धर्म में कन्वर्ट होने के लिए, वहीं पे इसको इसने पूरा सिस्टमेटिक ढंग से क्या किया, एक विभाग ही बना दिया, ठीक है। कन्वर्जन के लिए या फिर इस्लाम धर्म एक्सेप्ट करने के लिए, मैं लिख देता हूँ धर्म परिवर्तन के लिए, धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन यहाँ पे कहने का मतलब है कि नॉन मुस्लिम्स को मुस्लिम धर्म अडॉप्ट करने के लिए, मुस्लिम धर्म में शामिल होने के लिए क्या किया, धर्म परिवर्तन के लिए एक पृथक विभाग, एक अलग विभाग का गठन किया, एक अलग से विभाग का ही गठन कर दिया।
ठीक है, तो इसने सिजदा पैबोस की जो नीति थी इसको समाप्त किया, इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत का प्रयोग प्रारंभ करवाया और धर्म परिवर्तन के लिए एक अलग से विभाग का भी गठन करवाया। ठीक है, उसके बाद में शाहजहाँ ने अपना साम्राज्य विस्तार करने के लिए क्या क्या किया, इसने अपना साम्राज्य विस्तार कहाँ तक किया इसके बारे में देख लेते हैं। दिल्ली के, दिल्ली तो इसके अधिकार में था ही, साथ ही इसके आसपास के कुछ छोटे-छोटे राज्य भी इसके अधिकार में थे। इसने सबसे पहले अपना जो साम्राज्य है वो दक्षिण की तरफ मूव करना शुरू किया और यहीं पे इसने कौन-कौन से जगहों को जीता, तो आपने एक जगह का नाम पहले ही पढ़ा हुआ है, अहमदनगर। अहमदनगर, ठीक है, बहमनी साम्राज्य पांच हिस्सों में बटा था, उसी में से एक हिस्सा है अहमदनगर, उसी में ही एक और हिस्सा है बीजापुर, बीजापुर, इसी में ही एक और हिस्सा है गोलकुंडा। अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, ठीक, इन सभी क्षेत्रों पे इसने अधिकार कर लिया और इसको मुगल साम्राज्य में मिला लिया। ठीक है, पश्चिम की तरफ देखें तो इसने काबुल या कंधार और अफगानिस्तान तक का क्षेत्र जीत लिया था। ठीक है, कंधार या यूँ कहें कि अफगानिस्तान तक का क्षेत्र जीत करके अपने साम्राज्य में मिला लिया था। किसने? शाहजहां ने। ठीक, अब ये जो पूरा इतना बड़ा साम्राज्य है, शाहजहां के बाद इनके पुत्रों के बीच में बंटना था और इसी वजह से अब यहाँ पर एक गृह युद्ध जैसा माहौल शुरू हो जाएगा या उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो जाएगा। ठीक है, उत्तराधिकार का युद्ध मैं लिख देता हूँ, उत्तराधिकार का युद्ध, उत्तराधिकार का युद्ध। ध्यान दीजिएगा, सन 1627 से सोलह तक शाहजहां अपनी गद्दी पर बना रहा। ये अपनी गद्दी पर मृत्यु की वजह से नहीं हटा। शाहजहां जो अपनी गद्दी छोड़ा है वो मृत्यु की वजह से नहीं छोड़ा है, क्योंकि इसकी मृत्यु तो काफ़ी बाद में हुई है, सोलह के आसपास हुई है। तो इसको पहले ही गद्दी क्यों छोड़ना पड़ा? इसको गद्दी छोड़ना पड़ा है अपने बच्चों के बीच में जो उत्तराधिकार का युद्ध चल रहा था, जिसमें कि अंततः औरंगजेब विजयी होता है। औरंगजेब ने इसको गद्दी से हटा करके और स्वयं गद्दी प्राप्त किया था। ठीक है, तो इनके इनके जो पुत्रों हैं उनके बीच में कौन-कौन से उत्तराधिकार के युद्ध हुए, इसको देखते हैं। सबसे पहले सबसे पहले है बहादुरपुर का युद्ध। एक युद्ध हुआ है बहादुरपुर का युद्ध, बहादुरपुर, बहादुरपुर का युद्ध। ये कहाँ पर है? ये बहादुरपुर है बंगाल में, बहादुरपुर का युद्ध, ये जो है बहादुरपुर बंगाल में है। ये कह सकते हैं कि इनके सभी पुत्रों के बीच में युद्ध हो रहा था, जिसमें से केवल दारा शिकोह ऐसा था जो अपने पिता शाहजहां के पक्ष में था कि उनके पिता को ही अभी शासक बना रहना चाहिए, और इसके अन्य तीन पुत्र आ, कह सकते हैं कि टोटल चार पार्टीज आपस में लड़ रही थी। कौन-कौन? एक तरफ औरंगजेब, दूसरी तरफ शाह शुजा, तीसरी तरफ मुराद और चौथी तरफ था दारा शिकोह जो कि अपने पिता शाहजहां के साथ में शामिल था। ठीक है, तो ये इन सभी के बीच में युद्ध चल रहा था। ठीक, और ये जो युद्ध है वो अनिर्णित रहा, इसका कुछ भी फैसला नहीं निकल निकला। ठीक है, और ये इस युद्ध में कह सकते हैं कि आपका शाहजहां ही शासक बना रहा। नेक्स्ट युद्ध हुआ है धर्मट का युद्ध। अगला युद्ध है धर्मट का युद्ध। ये धर्मट का युद्ध भी किस समय हुआ है? तो ये भी सोलह सौ अंठावन के आसपास ही हुआ है। ये दोनों युद्ध सोलह सौ अंठावन में है, 1658, 1658, सोलह सौ अंठावन के ही ये दोनों युद्ध हैं। और पहला था बंगाल में, दूसरा युद्ध हुआ है उज्जैन के आसपास, उज्जैन में ये युद्ध हुआ है। ठीक, इस युद्ध में दारा शिकोह, मुराद और औरंगज़ेब ये तीनों ही आपस में लड़ रहे थे। ठीक है, दारा शिकोह, औरंगज़ेब और मुराद ये तीनों ही आपस में लड़ रहे थे। शाह शुजा शायद इस युद्ध से खुद को अलग कर लिया था। उसको ये पता चल गया था कि औरंगज़ेब एक शक्तिशाली शासक है, उसके साथ युद्ध करूंगा तो दिल्ली तो नहीं मिलेगा, लेकिन बंगाल जो कि उसके पास था वो भी चला जाएगा शायद। ठीक है, ये सोच करके उसने खुद को युद्ध से बाहर रखा था। तो ये युद्ध धर्मट का युद्ध जो था किन के बीच में हुआ है? दारा, मुराद और औरंगज़ेब के बीच में। इस युद्ध में जीत किसकी हुई ये तो नहीं पता, लेकिन इस युद्ध में अंततः दारा शिकोह पराजित हुआ है। दारा जो है वो पराजित हो गया। ठीक, नेक्स्ट, अब सोलह सौ अंठावन में ही आपको पता है कि शाहजहाँ की मृत्यु हो जाती है, लेकिन उसकी मृत्यु के पहले ही ये तीनों युद्ध चल रहे हैं। ठीक है, ये जो तीसरा युद्ध है ये भी सोलह सौ अंठावन में ही है। ये उत्तराधिकार का ही युद्ध है, गद्दी के लिए ही ये युद्ध एक एक करके होते जा रहे हैं। ये युद्ध है सामूगढ़ का युद्ध। सामूगढ़ का युद्ध। इस युद्ध इस युद्ध को लड़ा गया है कहाँ पे? इस युद्ध को लड़ा गया है आगरा के आसपास क्षेत्र में, आगरा।
ठीक है, सोलह में ही सामूगढ़ का युद्ध जो कि आगरा के पास लड़ा गया है। अब ये जो सामूगढ़ का युद्ध है ये महत्वपूर्ण है भाई, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, सामूगढ़ का युद्ध किनके बीच हुआ है। ठीक, अब हालांकि इसके पहले वाले युद्ध में यहाँ पे आप देखेंगे दारा शिकोह पराजित हो गया था, लेकिन इसने फिर से एक बार अपनी शक्तियाँ एकत्रित की और फिर से एक आखिरी लड़ाई औरंगज़ेब के खिलाफ लड़ा था ये। ठीक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि दारा शिकोह और औरंगज़ेब के बीच में ये युद्ध हुआ है और इसमें अंततः औरंगज़ेब विजित हो गया। इस युद्ध में, सामूगढ़ के युद्ध में औरंगज़ेब विजयी हुआ और इसके बाद इसके शासक बनने का या किंग बनने का, राजा बनने का जो रास्ता है वो साफ हो चुका था। ठीक है, तो सामूगढ़ का युद्ध दारा शिकोह और अंग्रेज औरंगज़ेब के बीच में लड़ा गया, जिसमें औरंगज़ेब अंततः विजित हुआ। औरंगज़ेब ने ये युद्ध जीतने के बाद सबसे पहला काम क्या किया, अपने पिता, ठीक है, अपने पिता शाहजहाँ को कैद करवा लिया। ठीक, कैद क्यों करवाया? क्योंकि इसे सबसे पहली चीज़ राजनीतिक में पूरी पावर चाहिए थी, मतलब इसको सत्ता चाहिए था। दूसरी चीज़, इसके पिता शाहजहाँ की वजह से इस साम्राज्य की आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब हो गई थी। ठीक है, इसके पिता ने जो ताजमहल बनवाया था उसकी वजह से इस साम्राज्य की या दिल्ली सल्तनत, सॉरी मुग़ल साम्राज्य की स्थिति, आर्थिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। इससे औरंगज़ेब काफ़ी नाराज़ था। ठीक है, तो औरंगज़ेब ने क्या किया, सबसे पहले अपने पिता को कैद करवाया और अपना राज्याभिषेक करवाया। ठीक है, उसके बाद में इसके बाकी के भाई तो भी बचे हुए हैं। ठीक, तो बाकी के भाइयों के बीच में फिर से युद्ध होगा। ठीक, कौन सा युद्ध है? एक युद्ध है खजुआ का युद्ध। खजुआ का युद्ध, ये युद्ध हुआ है 1659 में। खजुआ का युद्ध हुआ है 1659 में, यूपी में गोरखपुर के आसपास। गोरखपुर के आसपास। गोरखपुर में ये जो युद्ध हुआ था 1659 में, ये किन के बीच में लड़ा गया है? इसके एक भाई का नाम आपको याद है, शाह सूजा। ठीक है, शाह सूजा जो कि बंगाल के एरिया में शासन कर रहा था। ठीक, जो कि किस युद्ध में भाग नहीं लिया था, याद कीजिएगा, धर्मट के युद्ध में शाह सुजा ने भाग नहीं लिया था। धर्मट के युद्ध में दारा, मुराद और औरंगज़ेब ये युद्ध में शामिल हुए थे। ठीक है, तो ये जो शाह सुजा था इसने इस युद्ध में पार्टिसिपेट किया। उसको अब लग गया था कि बाकी के भाई शायद कमज़ोर हो गए हैं, सिर्फ औरंगज़ेब बचा है जिससे युद्ध करना है। इसीलिए शाह सूजा ने इस समय 1659 में औरंगज़ेब को चैलेंज किया और एक युद्ध की शुरुआत किया। शाह शुजा इस युद्ध में पराजित हुआ और औरंगज़ेब फिर से इस युद्ध में विजयी हो गया। मतलब शुरुआत से ही यूँ कह सकते हैं कि बहादुरपुर का युद्ध जो कि पहला युद्ध था, इसको अगर छोड़ दें तो शुरू से ही धर्मट, सामूगढ़ और खजुआ इन सभी युद्धों में केवल औरंगज़ेब ही सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग कैरेक्टर रहा है, ठीक है, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली शासक के रूप में उभरा है। इसके बाद में ऑफिशियली एक अंतिम युद्ध इसको लड़ना पड़ा है। 1659 में ही ये युद्ध था। 1659 में ही एक और युद्ध लड़ना पड़ा है, इसका नाम है देवराई का युद्ध। देवराई का युद्ध, देवराई का युद्ध, देवराई कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र, देवराई है महाराष्ट्र में। यहाँ पर युद्ध लड़ना पड़ा है औरंगज़ेब को दारा शिकोह से, ठीक है। दारा शिकोह बार बार युद्ध हार रहा है, पर अभी भी वो ये एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि औरंगज़ेब जो है वो राजा बन गया है और उसके पास अब सत्ता नहीं है, ठीक है। वो अपने आसपास के जो भी शासक थे, जो भी उसके मित्र थे, उनको इकट्ठा करके वापस से एक अंतिम चैलेंज करता है औरंगज़ेब को देवराई के युद्ध में। देवराई के युद्ध में दारा की हत्या कर दी जाती है। बार बार औरंगज़ेब इसको भाई समझ के छोड़ दे रहा था, लेकिन इस बार इसने इसको फाइनल कंक्लूजन कर दिया इसका। दारा शिकोह इस युद्ध में मारा गया और इसके बाद में औरंगज़ेब जो है वो आ, कह सकते हैं कि दिल्ली पर एकमात्र शासक बच गया था, ठीक। अब यहीं पे इसने क्या किया, दिल्ली में जब इसने शासन प्रारंभ किया तो इसने दूसरी बार अपना राज्याभिषेक करवाया, ठीक है। सबसे पहला था सोलह में एक राज्याभिषेक करवाया था और दारा की मृत्यु के बाद, दारा की हत्या करने के बाद 1659 में एक बार फिर से अपना राज्याभिषेक करवाया। तो ऐसा कौन सा राजा है जिसने कि अपना राज्याभिषेक दो बार करवाया है? तो औरंगज़ेब है जो कि अपना दो बार राज्याभिषेक करवाया है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे औरंगज़ेब जो है वो दो बार राज्याभिषेक करवाने वाला शासक, दो बार राज्याभिषेक करवाने वाला शासक कौन था? औरंगज़ेब। औरंगज़ेब पहला था 1658 में, दूसरा था 1659 में, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ मिसलेनियस पॉइंट हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, जैसा कि हम क्लास में नोट करते हैं, इनको भी नोट कर लीजिएगा। एक शब्द है आना, ठीक है, कॉइन्स के लिए हम यूज़ करते हैं ये शब्द आना, दो आना, चार आना, ठीक। ये जो आना नाम के सिक्के थे, इनका प्रचलन किसने करवाया था? आना नाम से सिक्के जो है वो प्रचलित करवाया था किसने? शाहजहां ने। आना सिक्के शाहजहां।
आना नाम से सिक्के किसने प्रचलित करवाए? शाहजहां ने, ठीक। उसके बाद में दारा शिकोह, ठीक है, दारा शिकोह कौन था? जिसने धर्मट, सामूगढ़ और साथ ही देवराई के युद्ध में औरंगजेब के खिलाफ युद्ध किया और पराजित हुआ, यही दारा। दारा शिकोह को कहा जाता था लघु अकबर। लघु अकबर की संज्ञा किसको दी जाती है? लघु अकबर की संज्ञा दी जाती है दारा शिकोह को, दारा शिकोह को, ठीक है। और इसके बाद तो आपको पता है कि औरंगज़ेब ने अपने पिता शाहजहां को कैद करवा लिया 1658 में और 1666 में इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। कहाँ पर कैद करवाया? तो जैसा कि मैंने बताया था कि शाहजहां ने आ, किस कौन से इमारत का निर्माण करवाया था? ताजमहल का निर्माण करवाया था। किसके लिए निर्माण करवाया था? तो अपनी पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम, जिसका कि दूसरा नाम था मुमताज़, ठीक है, उन्हीं के लिए ताजमहल का निर्माण करवाया था। तो क्योंकि शाहजहां को अपनी ये पत्नी मुमताज़ बहुत प्रिय थी और उसका मकबरा भी ताजमहल के अंदर ही था, इसीलिए औरंगज़ेब ने ताजमहल के किनारे ही एक छोटा सा मकान बनवा करके और वहीं पे शाह शाहजहां को कैद करवा दिया था। उस मकान में एक छोटा सा खिड़की दे दिया था ताकि वहाँ से वो ताजमहल को देखता रहे और वहीं से ताजमहल को देखते देखते उसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, शाहजहां की मृत्यु हो जाती है ताजमहल के ही पास में, ठीक। और बाद में जब उसकी मृत्यु होती है तो उसका भी जो मकबरा है वो ताजमहल के अंदर ही बनवा दिया जाता है। इस तरीके से जीते जी ना सही, मरने के बाद मुमताज़ और शाहजहां दोनों आसपास रह सकें, ठीक है। इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण निर्माण कार्य है जो कि शाहजहां से संबंधित है, इसको देख लीजिएगा। दिल्ली के पास में एक नगर है शाहजहानाबाद। शाहजहानाबाद, शाहजहानाबाद कहाँ पर है? दिल्ली में, दिल्ली के पास में। इसका भी, इसको भी किसने बसाया था? शाहजहां ने बसाया था। उसके बाद में दिल्ली में ही एक, दिल्ली का जो किला है वहीं पे इसने एक निर्माण काम करवाया था, इसका नाम है दीवाने आम और दीवाने खास। दीवाने आम, दीवाने आम और दीवाने खास, दीवाने आम और दीवाने खास, ये दोनों का ही निर्माण करवाया था किसने? शाहजहां ने, ठीक है। दीवाने आम मतलब जहाँ पे आम लोग मिलकर के सभा कर सकें, कोई डिस्कशन कर सकें, और दीवाने खास मतलब जहाँ पे कुछ खास लोग मिल करके बैठ करके कुछ डिस्कशन कर सकें।
दीवाने आम और दीवाने खास। इसके अलावा आगरा में ही इस इन्होंने एक मस्जिद का निर्माण करवाया जिसका नाम है जामा मस्जिद। जामा मस्जिद आगरा में, वैसे कह, कह सकते हैं कि इसने इसको इसका निर्माण शाहजहाँ के समय में हुआ था, लेकिन इस मस्जिद का निर्माण एक्चुअली में शाहजहाँ ने नहीं किया था, बल्कि उसकी पुत्री जहाँ आरा ने करवाया था। ठीक है, आगरा में जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहाँ की पुत्री जहाँ आरा ने करवाया था। बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, आप ये दोनों चीज़ें याद रखिएगा, शाहजहानाबाद और साथ ही दीवाने आम तथा दीवाने खास। ठीक है, लघु अकबर किसको कहा जाता है? दारा शिकोह को कहा जाता है। इसके अलावा आना नाम से जो सिक्के हैं किसने प्रचलन प्रचलित करवाए थे? तो शाहजहाँ ने प्रचलित करवाए थे। ठीक है, इसके अलावा ये जो पांच युद्ध हैं उत्तराधिकार से संबंधित पांच युद्ध हैं, बहादुरपुर, धर्मट, सामूगढ़, खजुआ और देवराई का युद्ध, सभी सिक्सटी फिफ्टीन सिक्सटीन फिफ्टी एट और सिक्सटीन फिफ्टी नाइन के आसपास हुए हैं। शुरुआत के जो तीन युद्ध हैं सोलह सौ अंठावन में हुए हैं, बाद के दो युद्ध सिक्सटीन फिफ्टी नाइन में हुए हैं। ठीक है, सिक्सटीन फिफ्टी एट में ही जो सामूगढ़ का युद्ध था, इसी युद्ध के बाद में, सामूगढ़ के युद्ध के बाद में ही शाहजहाँ को औरंगज़ेब ने कैद करवा लिया था। कहाँ पर? ताजमहल के पास में ही एक छोटा सा मकान बनवा करके इसको कैद करवा लिया गया था और वहीं पे शाहजहाँ की मृत्यु हो जाती है। शाहजहाँ की मृत्यु कब होती है? सोलह सौ छियासठ में। ठीक है, तो ये स्टोरी यहाँ पर ख़त्म होती है शाहजहाँ की। उम्मीद है आपको इसमें से महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बिंदु जो है वो समझ में आ गए होंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इस नोट्स में जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं उतना आप याद कर लेंगे, पीएससी व्यापम की दृष्टि से ये सफिशिएंट होगा। ठीक है, तो आज की क्लास में हम इतना रखते हैं। Thank you.